हेलो दोस्तों, Rajasthan A C F के लिए Forestry optional का जो अपना पहला टॉपिक है Silviculture, उसका स्टार्ट कर रहे हैं। रिमेनिंग आपको आज नौ अगस्त को करना था, लेकिन लेट हो गया हूँ मैं, आज तीन दिन लेट हो चुके हैं। कोई बात नहीं, पर्पज़ ये रहेगा कि सितंबर एंड तक ख़त्म कर लें सिलेबस को। इसे अपने आगे पीछे भी कर सकते हैं, एज जो भी अपना Rajasthan P S C का जैसी डेट डिक्लेयर होता है उसके अकॉर्डिंग करेंगे। मैं ट्राई करूँगा कि Forestry का सिलेबस ऑलमोस्ट जितना ब्रॉडर व्यू से कवर हो सकता है वो पूरा कवर हो जाए। आगे चलते हैं। अपने सिलेबस जो है वो एवरेज लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी सब्जेक्ट है सिलेबस में, बट कुछ उसमें ऐसे सब्जेक्ट भी हैं जो यूजुअली ये लोग नहीं कवर करते हैं, बट उनसे क्वेश्चन आते रहते हैं। आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझना होगा। Forestry सब्जेक्ट के साथ सबसे बड़ा इशू ये है कि इसमें जो एकेडमिक प्रोफेसर है वो यूजुअली एक स्टेट में एक ही होता है कॉलेज, एक या दो हार्डली। जैसे आपके राजस्थान में एक ही कॉलेज है गवर्नमेंट। तो ये स्टेट पी एस सी वाले जनरली प्रोफेसर से नहीं बनवाते, क्योंकि यहाँ पर वो एक नेक्सस वाला इशू आ जाता है कि प्रोफेसर कहीं ना कहीं अपने बच्चों को बता सकता है। तो ये पेपर या तो बाहर से बनवाते हैं, तो एकेडमिक वाले जब बनाते हैं तो Forestry की जो यूनिवर्सिटी होती है फिर वो अपने एकेडमिक करिकुलम के अकॉर्डिंग ही बन, बन जाता है उनसे, तो वो हमेशा सिलेबस को एग्जैक्टली फॉलो नहीं कर पाते। दूसरा, ये सबको मालूम है कि बूढ़े लोग हो जाते हैं तो आलस तो होता ही है, तो इनके पास सबसे सिंपल वे होता है, मार्केट में ऑब्जेक्टिव उठा लेते हैं और कुछ अपने अकॉर्डिंग उनमें से कुछ ऑब्जेक्टिव वहाँ से उठा लेते हैं। इस टाइप से आपको ये याद रखना है कि मार्केट में जो कोई भी एक बुक लगा लेना, जैसे के टी पृथ्वीवन की जो है उसकी ऑब्जेक्टिव है, आपको इस चैनल पर भी दे रखा है, उसके ऑब्जेक्टिव लगा लेना, क्योंकि ये एक टाइप से मोस्ट प्रोबेबल होते हैं जो इन लोगों के लिए आसान जाता है वहाँ से क्वेश्चन उठा देना। मतलब एग्जैक्टली वो क्वेश्चन नहीं रखेंगे बट उन्हें थोड़ा मॉडिफाइड कर देना। सेकेंड थिंग, अब अगर ये पेपर बनवाते हैं Forestry डिपार्टमेंट वालों से, तो डिपार्टमेंट वालों के पास थ्योरेटिकल नॉलेज होती नहीं है, तो फिर उनके साथ क्या इशू आ जाता है, जैसे एम पी गवर्नमेंट ने बनवाया था तो उन्हें मालूम होता है कि जैसे पिंक डिजीज़ है वो यूकेलिप्टस में होती है, बट भाई पिंक डिजीज़ यूकेलिप्टस के साथ साथ अदर लगभग टेन टू फिफ्टीन अलग प्लांट्स में भी होती है। उन्होंने जो ऑप्शन बनाया मालूम पड़ रहा है कि वो चार में से तीन में पिंक डिजीज़ होती है, फिर वो क्वेश्चन को डिलीट करना, ये इशू रहते हैं। तो एक Forestry optional के साथ समझ रहे हो कि एक एवरेज हौज पौज जैसी कंडीशन होती है। तो आपके साथ यही रहना है कि बेसिकली जो सीधा सीधा टर्म है आपको वहीं पे कवर कर लेना है। ओके, आगे चलते हैं, ये तो बेसिक हो गया। ओके, अपना जो सब्जेक्ट है उसमें दो टाइप से प्रायोरिटी में डिवाइडेड कर लेते हैं। एक वो प्रायोरिटी एरिया है जिन पे अक्सर क्वेश्चन आते हैं, जैसे Silviculture. अराउंड आपके thirty to forty percent question जो Forestry के आएंगे, एक सौ बीस क्वेश्चन में से लगभग thirty five to forty question अकेले Silviculture से आ जाएंगे।
तो प्रायोरिटी वन में हमने उन्हें रखा है जिन्हें सबसे अपन को पहले कवर करना है। प्रायोरिटी सेकंड वाले वो हैं जो कम वेटेज वाले हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि Silviculture सिस्टम है, इससे हार्डली दो या तीन क्वेश्चन ही आएंगे, इससे ज़्यादा नहीं आएगा। ओके, आगे चलते हैं। जैसे सपोज प्रायोरिटी वन में एग्रो Forestry है, agro forestry average five to six question, even कभी दस क्वेश्चन तक आ जाते हैं। Forest यूटिलाइजेशन पंद्रह बीस क्वेश्चन कवर कर लेता है। तो प्रायोरिटी वन को हमारा टारगेट रहेगा, पहले फिनिश करें, सेकंड वालों को बाद में देखेंगे। अब आते हैं अपने Silviculture में, जो लगभग ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट तक का क्वेश्चन जो है, ये एक्चुअली ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो है वो मेंस के लिए है, जो I F S mains है उसके अकॉर्डिंग है। ओके, अपना Silviculture जो है उसको ट्वेंटी फाइव टॉपिक में डिवाइड किया है और उसका फर्स्ट जो टॉपिक इंट्रोडक्टरी टॉपिक है, जिसमें Forest क्या होता है उसके उसको इसमें पढ़ेंगे। अब इशू आता है कि आपको बुक कौन सा रेफर करना है, तो सबसे अच्छा बुक है यहाँ ए पी द्विवेदी है, उसे आप प्रेफर कर सकते हो इस बुक को। बट इशू ये है कि ये बुक काफ़ी ब्रॉड है, डीप है और जो नॉन Forestry स्टूडेंट है उसको ये इजी इजी नहीं जाएगा। सेकंड थिंग, इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, around eight hundred to nine hundred चले जाएगा, वो भी Silviculture के लिए। तो ये बेटर है कि आप इस बुक को रेफ़र कर लो। इसे मार्केट मार्केट में आप ऑनलाइन शॉप कर सकते हो, इसलिए लगभग टू फिफ्टी के समथिंग आएगा, सिंपल जाता है। और अगर इसे करना हो तब एक्स्ट्रा के लिए, अदरवाइज अगर मैंने इसे इस सब्जेक्ट को इसमें कवर कर दिया पीपीटी में, तो फिर आपको इसको किसी को पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट आते हैं, तो अपना जो इंट्रोडक्टरी है उसको अपन बेसिकली पांच सब टॉपिक में डिवाइडेड करते हैं कि Forest क्या है, सेकंड अपना Forestry, थर्ड Silviculture, फोर्थ है रोल ऑफ Forest और फिफ्थ होता है हिस्ट्री। तो फर्स्ट आता है अपना Forest. अब Forest को अगर आपको समझना है तो आपको पहले बैकग्राउंड में जाना होगा। आपके यहाँ राजस्थान में एक टर्म यूज़ होता है जंगल। ये जंगल राजस्थान में ही नहीं, पूरी संस्कृत या हिंदी का टर्म है। जंगल का मतलब क्या हुआ कि ऐसा Forest जो किसी मैन का नहीं है, नेचुरल Forest है, नेचुरली एरिया पड़ा हुआ है जिस पर वेजिटेशन ग्रो कर गई है, तो वो है होता है जंगल। अब अगर उसे मैनेज कर दिया जाए, मीन्स मैनेज जंगल को हम बोलते हैं Forest. तो इसके लिए अगर हिंदी में टर्म देखा जाए तो Forest को बोला जाता है वन और जंगल को जंगल ही बोला जाता है। जैसे जंगल बुक है रुडयार्ड किपलिंग की, जंगल टर्म हिंदी से या अपने जो संस्कृत है उसी से बाद में इंग्लिश टर्म में चला गया। तो अब मुद्दा आता है कि Forest क्या है। इसको आप ऐसे समझो कि मिडिवल इंडिया के टाइम पे, मिडिवल सॉरी मिडिवल इंडिया नहीं, मिडिवल यूरोप के टाइम पे वहाँ पर क्या हुआ कि इन लोगों ने जो ओक के Forest हुआ करते थे उन लोगों को पूरा का पूरा क्लीन कर दिया।
जैसे कि आप पंजाब या हरियाणा में आज देखेंगे तो पूरे में नेचुरली कहीं Forest है ही नहीं, पूरा का पूरा एरिया क्लीन हो चुका है वो। जैसे आपके थार डेजर्ट में जैसे कहीं वेजिटेशन नहीं मिलेगी, बिल्कुल क्लीन होगा, वैसे उन्होंने पूरा क्लीन कर दिया। अब उस टाइम पे जो मैनर सिस्टम हुआ करता था, जहाँ पर एक जमींदार टाइप का समझ सकते हो, उसकी वुड की रिक्वायरमेंट है, उसके लिए क्या करेगा वो, उसके पास सपोज हंड्रेड हेक्टेयर एरिया था तो वो टेन और ट्वेंटी हेक्टेयर एरिया जो हेक्टेयर एरिया है उसे सेपरेट कर देगा और जिसमें प्लांट ट्री प्लांटेशन कर देगा। उस जो ट्री प्लांटेशन जो ट्वेंटी हेक्टेयर एरिया में किया उसको वो क्या बोलेगा, टर्म बोलेगा, उसे यूज करते हैं, या तो बोलेगा वुड पैचेज, या बोलेगा टिम्बर लैंड, या बोलते थे वो उसे Forest. मतलब Forest मीन्स वो एरिया जिसे इन्होंने अपने एरिया ट्रेडिशनल जो ग्रोविंग एरिया है उससे सेपरेट कर दिया और उसमें उन्होंने वुड ट्री का प्लांटेशन किया, वो है Forest. तो वही डेफिनेशन जब ब्रिटिश यहाँ पर आए तो उन्होंने वही Forest की डेफिनेशन यहाँ ले ली। तो उन्होंने इस टाइप से दो टाइप के टर्म यूज किए। वो एरिया जहाँ पर इनकी प्लांटेशन वर्क या जहाँ पर Forest डिपार्टमेंट के अंडर था वो हो गया Forest, और जो अनमे अनमैनेज्ड एरिया थे उन्हें बोल दिया गया जंगल। ओके, तो forest means an area set aside for the production of timber and other forest produce. इतना रहेगा काम हो जाएगा। आपको यहाँ याद ये रखना है कि इसकी डेफिनेशन याद रहनी चाहिए, क्योंकि सीधा क्वेश्चन यही आता है, डेफिनेशन लिखा होगा और आपसे पूछा जाएगा कि ये क्या है। यहाँ पर साथ में आगे चलते हैं। इसके अलावा Forest की कुछ और डेफिनेशन भी होती है। जैसे अगर आप किसी जंगल में जाते हो, ट्रॉपिकल एरिया के जंगल में जाते हो, तो आपको मालूम पड़ेगा कि वो four four five storey vegetation होगी। उनके क्राउन जो है, ट्री का जो क्राउन है वो आपस में इतने झुंड बन चुके होंगे कि उनके नीचे ग्राउंड सरफेस तक लाइट नहीं आ पाती है। तो इसे बोलते हैं हम क्लोज कैनोपी, पार्शियल या क्लोज कैनोपी होगी आपकी। नेचुरल वेजिटेशन है, किसी ने लगाया नहीं है, अनकल्टिवेटेड लैंड, तो उससे समझ सकते हैं आप। नेक्स्ट एरिया है लॉ के बेस पे। एक्चुअली लॉ जो होता है हमारा, जैसे Indian forest act nineteen twenty seven है, वो डेफिनेशन करके नहीं दिखेगा, वो बोलेगा कि कोई भी एरिया हो जिसे गवर्नमेंट रिकॉर्ड में एज ए Forest डिक्लेयर कर दिया वो Forest होता है। ठीक, अब वो सेंट्रल लॉ हो सकता है, स्टेट लॉ हो सकता है, या local community law. Local community law जैसे कि सपोज नॉर्थ ईस्ट में जो आसाम है वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल ने अगर किसी एरिया को Forest एरिया डिक्लेयर कर दिया तो वो Forest लैंड हो गया। ओके, अब एक नोट देख लेते हैं Forest में। तो आपको फर्स्ट थिंग रही कि Forest की डेफिनेशन क्या है। सेकंड थिंग, Forest टर्म आया कहाँ से? जैसे मैंने बोला आपको कि मिडवल मिडवल यूरोप से है, तो जो टर्म भी है होगा वो वहीं से आया, वो है लैटिन। लैटिन टर्म था foris, F O R I S. आपको दोनों ही टर्म याद रखना है कि ये लैटिन है और लैटिन टर्म जो है वो उस Forest के लिए वो क्या है, Forest. और Forest का मतलब होता है आउटसाइड the village boundary. यहाँ पर तीनों ही क्वेश्चन आए हैं कि Forest है, फर्स्ट लैटिन टर्म पूछा गया है, दूसरा Forest पूछा गया है कि Forest किससे रिलेटेड टर्म है, रोमन है, ग्रीक है, लैटिन है, पर्शियन है। और चौथा क्वेश्चन आया है कि ये Forest का मीन्स क्या होता है, मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है कि जो विलेज बाउंड्री के आउटसाइड हो। ओके, अब हम एक एक्सरसाइज कर लेते हैं इस पर। यहाँ पर वही क्वेश्चन है आपके जो बी एच यू में पूछे गए हैं कि world forest is derived from, world forest is derived from language पूछी गई है। वहाँ पर पहले क्वेश्चन में Forest पूछा गया, दूसरे में लैंग्वेज पूछी गई और तीसरे में है डेफिनेशन आई है। ओके, अब आगे चलते हैं वापस Forest पर। आपको डेफिनेशन क्लियर हो गई। अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे उसका क्लासिफिकेशन। Forest का क्लासिफिकेशन जो है, आप Forestry जो अपना टॉपिक आएगा या अपना जो Forestry जो ऑप्शनल है, इसमें आप बहुत सारे सब्जेक्ट पढ़ोगे, जैसे Forest management. जब आप मैनेजमेंट पढ़ोगे तो वहाँ पर Forest का क्लासिफिकेशन मैनेजमेंट के एस्पेक्ट से होगा। Forest मेंसुरेशन पढ़ोगे तो वहाँ Forest का क्लासिफिकेशन मेंसुरेशन के एस्पेक्ट से होगा। इकोलॉजी या Forest इकोलॉजी पढ़ोगे तो वहाँ इकोलॉजिकल एस्पेक्ट के अकॉर्डिंग उसका क्लासिफिकेशन होगा। तो जो Forest का क्लासिफिकेशन अलग अलग सब्जेक्ट में अलग अलग एस्पेक्ट से होगा। लेकिन होता क्या है कि हम Silviculture चूँकि यहाँ शुरू कर रहे हैं और एक साथ क्लासिफिकेशन पढ़ना होता है, तो वहाँ से सबको इकट्ठा चंदा इकट्ठा करके यहाँ पर एक साथ पढ़ लेते हैं। पर्पज़ ये है यहाँ पर पढ़ने का कि आप वहाँ जब पढ़ोगे तब पढ़ोगे, बट कभी कभी जब मेंस के क्वेश्चन आते हैं तो वहाँ पर तो आपको एक साथ ही पढ़ना पड़ेगा। दूसरा टेक्निकल टर्म जो है वो यहाँ पर क्लियर हो जाएगा तो आगे आसानी जाती है। तो यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं। पहला बेस होता है अपना एज के बेस पे। एज के बेस पे देखते हैं तो Forest दो टाइप के हुए, एक हुए इवन एजेड और दूसरे होते हैं अनइवन एजेड। इवन एजेड मान सपोज वो जो थाउजेंड जो ट्वेंटी हेक्टर में जो यूरोप में प्लांटेशन की गई थी मिडवल में, वो मान लो आपके खेत में थी, अब सपोज आप क्या कर रहे हो कि ट्वेंटी के ट्वेंटी हेक्टर में इसी साल नेक्स्ट मंथ आप पूरे में ट्वेंटी हेक्टर में प्लांटेशन कर देते हो, तो पूरी पूरी प्लांटेशन की एक ही एज रहेगी। और अगले बीस साल बाद अगर आप क्रॉप को देखोगे तो सभी प्लांट आपको ट्वेंटी ईयर एज के ही मिलेंगे। Means all tree have same age या ऑलमोस्ट सेम एज, थोड़ा एक दो साल ऊंच नीच हो सकती है, उसे ब्रॉडली Forestry में इतना हार्ड हार्ड एंड फास्ट नहीं पकड़ा जाता है, बट एवरेज तो सभी लगभग एक एज के होंगे। ओके, अनइवन एजेड Forest. अब सपोज ट्वेंटी हेक्टर में क्या करते हो कि तुम्हारा मूड होता है नहीं हम तो एक साल में एक ही हेक्टर पे प्लांटेशन करेंगे, या इस साल दो हेक्टर में की, नेक्स्ट ईयर एक में भी नहीं की, फिर नेक्स्ट ईयर फाइव हेक्टर में कर दी, तो इस टाइप से इरेगुलर होगी। आप समझ लोगे यहाँ टर्मिनोलॉजी बहुत सिंपल है। आपको ध्यान ये रखना है कि जो इवन एजेड Forest है वो नेचुरल कभी नहीं हो सकते, हमेशा मैन मेड Forest ही होंगे। आगे आते हैं, ट्रू इवन एजेड Forest होते हैं वो हमेशा मैन मेड Forest होते हैं, इस टर्म को याद रखें। ओके, अब बात करते हैं अपन इवन इवन एजेड से एक क्वेश्चन और आया है बेस मुद्दा होता है, जैसे मैंने आपसे बोला कि जो इवन एजेड Forest है वहाँ पर एक या दो साल का हम जो डिफरेंस होता है उसे कंसीडर नहीं करते। जैसे यहाँ पर मैंने बोला था ये जो टर्म है कि लगभग एवरेज सेम एज हो, मतलब हर चीज़ बिल्कुल एग्जैक्टली हो ये ज़रूरी नहीं है, थोड़ा बहुत डिफरेंस चलता है। तो इसी डिफरेंस को यहाँ पर देखा जा रहा है कि अगर सपोज कोई क्रॉप है वो हंड्रेड ईयर के लिए लगाई गई हो, मीन्स उसकी जो कटिंग है वो लगभग सौ साल बाद ही होगी, सौ साल से पहले तो नहीं होने वाली। इस केस में अगर उनके पेड़ों के बीच की जो एज डिफरेंस है अगर वो पच्चीस परसेंट तक है, मीन्स पच्चीस ईयर का वेरिएशन है, मीन्स सपोज एक ट्री है वो हंड्रेड ईयर का है और दूसरा ट्री है वो सेवेंटी फाइव ईयर का है, तो हम उसे इवन एजेड ही पकड़ेंगे पच्चीस ईयर तक, हम उसे अनइवन एजेड नहीं पकड़ते हैं। अब मैं इसके एक पीछे एक रीजन बताता हूँ। जो रोटेशन रखा जाता है हंड्रेड ईयर वन फिफ्टी year, ये किसका रखा जाएगा? मोस्ट प्रोबेबल होता है ये कॉनिफर्स का रखते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कॉनिफर्स में जो ग्रोथ होती है वो बहुत स्लो होती है। सो, उनके बीच में क्या होता है कि एक अस्सी ईयर का प्लांट और एक हंड्रेड ईयर का प्लांट, अस्सी और सौ के बीच के जो वॉल्यूम में फ़र्क होगा वो बहुत बड़ा फ़र्क नहीं आता है, उनकी क्वालिटी में फ़र्क आएगा लेकिन वॉल्यूम में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं आता, इसलिए हम उसे एक एवरेज एज सेम ही लेके चलते हैं। तो इसे आप इस सेंटेंस को थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि एक्चुअली इससे एक क्वेश्चन आ रखा है। ओके, अब एक्सरसाइज देख लेते हैं, इसे आप क्वेश्चन कर लोगे काम हो जाएगा। अब अपना सेकंड ऑप्शन है रीजनरेशन के बेस पे। On the basis of regeneration ये दो टाइप के हुआ, एक हाई Forest ये सीड के बेस पे हुआ, दूसरा हुआ कोपाइस Forest. ठीक है, हाई Forest जो सीड है, सपोज आपने क्या किया, सीड को बो दिया, सीड जर्मिनेट हुआ और उससे जो Forest लगा वो है हाई Forest. सेकेंड केस में यह है कि जैसे आपने वेजिटेशन काट दिया, किसी पेड़ को आपने जड़ जड़ों के ऊपर से काट दिया, मतलब जड़ें नहीं उखाड़ी लेकिन वो आपने ज़मीन के ऊपर से काट दिया, तो जो ठूट स्टंप जो बचा रह जाता है, जिसे हम लोकली ठूट बोलते हैं, बारिश के बाद आपने देखा होगा कि वहाँ से छोटे छोटे से उसी की ब्रांचेस ही निकलना शुरू होती है, उन्हें बोलते हैं कोपाइस। तो उससे जो वेजिटेशन ग्रो होती है उसे बोलते हैं कोपाइस Forest. नेक्स्ट आते हैं एक्सरसाइज इसका, आप इसे पढ़ लेंगे। थर्ड आता है कंपोजिशन के बेस पर, इसे याद रहे। Forest के साथ देखो ऐसा तो कभी होता नहीं कि हंड्रेड परसेंट टीक ही लगाओगे तभी हम उसे प्योर बोलेंगे। एक्चुअल टेक्निकली होना ये चाहिए कि जब हमें सौ पेड़ में से सौ के सौ टीक मिल रहे हैं तभी हम उसे प्योर Forest बोलना चाहिए, बट नेचुरली तो ये पॉसिबल नहीं है। तो नेचुरली हम क्या कंसीडर करते हैं कि अगर कहीं प्लांट है, क्योंकि हमेशा नेचुरल Forest में एक स्पीसीज नहीं होती, वहाँ पर लगभग टेन टू फिफ्टीन ट्वेंटी तक स्पीसीज मिल जाती है। तो अगर किसी Forest का पैच है, अगर उसमें कोई स्पीसीज फिफ्टी परसेंट से मोर उसका पार्ट बना रही है तो हम उसे प्योर Forest मान लेते हैं। यानी कि अगर किसी Forest पैच में जो टीक है अगर वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा बना रहा है तो हम उसे टीक Forest बोलने लगते हैं। अब इशू यहाँ पर क्या है, जो ए पी द्विवेदी की बुक है उसने बोला है कि फिफ्टी परसेंट या उससे मोर जो स्टैंड हो तो उसे हम प्योर बोलेंगे। मीन्स ए पी द्विवेदी ने Silviculture की बुक में बोला है, जो डाटा दिया है वो दिया है फिफ्टी परसेंट का, बट यही बुक पीछे जा कर के एट्टी परसेंट बोल देती है और के टी प्रतिभन जो है दूसरी बुक जो है उसमें भी एट्टी परसेंट का ही बोला गया है। मैं केवल ये इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इस पर कई बार क्वेश्चन आया है जिसका ऑप्शन था फिफ्टी परसेंट, उन्होंने उसमें ऑप्शन में एट्टी परसेंट दिया ही नहीं। तो यहाँ पर आपको दोनों ही रखना है। अगर किसी कभी ऑप्शन में आपको एट्टी परसेंट मिलता है, not less than eighty percent, means अगर किसी Forest पैच में जब टीक अस्सी परसेंट से ज़्यादा हो तभी हम उसे टीक बोलेंगे, अदरवाइज प्योर टीक नहीं बोलेंगे उसे। उसके अदर ऑप्शन हो सकते हैं, mix with some teak something इस टाइप के नाम हो जाएंगे, लेकिन कभी उसको टर्म जो होगा pure teak, pure teak vegetation नहीं बोला जाएगा जब तक वो अस्सी परसेंट से ज़्यादा ना हो। तो आपको यूजुअली अस्सी परसेंट ही टर्म याद रखना है, बट बाई चांस अगर ऑप्शन में जब अस्सी परसेंट ना मिले तब आपको फिफ्टी परसेंट पे जाना है। सेकंड मिक्स Forest है, आप इस पर एक्सरसाइज है, इसे कर लेना।
थर्ड आता है ओनरशिप के बेस पे, यूजुअली गवर्नमेंट होता है मेजोरिटी इंडिया में। इंडिया में छियानवे परसेंट गवर्नमेंट ओन है, चार परसेंट है जो लगभग प्राइवेट है। कुछ कॉरपोरेशन के पास है, जैसे महाराष्ट्र में Forest डेवलपमेंट कॉरपोरेशन, इसकी खुद की प्लांटेशन है जिसमें ये टिम्बर प्रोडक्शन के लिए और खासकर पल्प और पेपर के लिए करता है। या सेकंड एग्जांपल होता है सेंचुरी पेपर मिल है, उत्तराखंड तराई रीजन में है, तो इनकी कुछ खुद की भी प्लांटेशन होती है। मैनेजमेंट के बेस पे बोला जाए तो जो आप आगे पढ़ोगे कि Forest को हम मैनेज क्या कर रहे हैं, या ब्रिटिश का भी ले लो तो ब्रिटिश ने जो Forest मैनेज किए तो उनके बेसिकली तीन पर्पस थे। एक था प्रोटेक्शन, किसका, जैसे कि हिमालय रीजन है वहाँ पर सॉइल इरोजन, वाटर के वाटर इरोजन है, या राजस्थान में जो एयर का सैंड ड्यून का इशू है, हम यहाँ पर Forest जो लगा रहा है उसका हमारा बेसिक ऑब्जेक्ट है प्रोटेक्शन। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है सेलिक्स की प्लांटेशन हम करते हैं लद्दाख वाले रीजन में, या वहाँ पर एक ट्री है सी बकथॉर्न, इसे याद रख लेना, गूगल टाइप कर लेना सी बकथॉर्न, इसका नाम आएगा, उस नाम को और उसकी फैमिली को। और थर्ड टर्म है सी बकथॉर्न हो गया, उसका साइंटिफिक नेम और उसकी फैमिली, इन तीनों को आपको याद रख लेना और याद रखना है कि ये लद्दाख वाले रीजन में ये तीनों ही पूछी जा चुकी है। आप आगे पढ़ोगे बट यहाँ पर इतना वर्क होमवर्क कर लेना। नेक्स्ट आ जाएगा प्रोडक्शन, जैसे कि फ्यूल वुड, और थर्ड है सोशल। सोशल का पर्पज क्या है कि जो नेचुरल Forest है, अब आपका जयपुर है, जयपुर वालों को वुड चाहिए, मैन्युफैक्चर जो कारपेंटर वर्क है, वुड इंडस्ट्री है, उन्हें तो चाहिए। अब वो कहाँ से लेके आएंगे, तो उनके पास एक सोर्स होता है Forest से काट के, क्योंकि बाहर जो रूरल एरिया में है वो इतना वुड नहीं ग्रो होता है कि वो मार्केट की डिमांड फुलफिल कर पाए। अब अगर गवर्नमेंट पेड़ काट के नहीं देगी तो इलीगली काटे जाएंगे। तो इसके लिए गवर्नमेंट के पास एक ही ऑप्शन है कि भाई ये जंगल से काटे उससे बेटर है कि इनको प्रमोट करो कि अपने फार्म पे लगाएं, वो वहीं से काट करके वो मार्केट को सप्लाई करेंगे, जिससे रूरल इकोनॉमी भी प्रमोट होगी और मार्केट फुल डिमांड फुलफिल होगी। तो इस टाइप से हमारा होगा सो, सोशल। तो सोशल का एक्चुअली सेंस ही है कि Forest ग्रो करना फॉर सोसाइटी बेनिफिट, सोसाइटी की बेनिफिट के लिए वो है सोशल। आगे चलते हैं, अब नेक्स्ट आएगा आपका ग्रोविंग स्टॉक के बेस पे। तो आपको ग्रोविंग स्टॉक को पहले समझना पड़ेगा। ग्रोविंग स्टॉक मतलब यहाँ पर तीन टर्म याद रखना है आपको। ये एक्चुअल में ये टॉपिक पढ़ोगे आप Forest management में। यहाँ पर पहला आता है आपका, ये एक पैच है जिसमें आपका जो ट्वेंटी हेक्टेयर जो बात चल रही थी उसमें ये आपका ट्री लगा हुआ है। तो इसका जो टोटल वॉल्यूम है वो है ग्रोविंग स्टॉक। दूसरा टर्म आता है इंक्रीमेंट।
इंक्रीमेंट मीन्स जो ग्रोथ हो रही है एवरेज हर साल कितनी इंक्रीमेंट हो रही है। और थर्ड होता है एज क्लास। ठीक है, ये तीन टर्म यहाँ पर याद रखना है। अगर किसी Forest में नॉर्मल ग्रोइंग स्टॉक है, नॉर्मल एज क्लास डिस्ट्रीब्यूशन है, नॉर्मल इंक्रीमेंट है, तो हम उसे बोलते हैं नॉर्मल Forest. और जहाँ पर ये तीनों नॉर्मल नहीं है हम उसे बोलेंगे इननॉर्मल Forest, एबनॉर्मल Forest. डिटेल आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आगे आ जाएगी तब ज़्यादा बेटर बता दूंगा। इस पर एक्सरसाइज है उसे आप कर लेना। नेक्स्ट है लीगलिटी के बेस पे। Indian Forest एक्ट जो है वो Forest को तीन टाइप से डिवाइडेड करता है, प्रोटेक्टेड Forest, रिजर्व Forest और विलेज। अब आपको ऐसे समझना है तो जो इंडियन Forest एक्ट का जो फर्स्ट चैप्टर होता है वो तो बेसिकली आप किसी भी Forest एक्ट का चैप्टर जो फर्स्ट होता है वो प्रिलिमिनरी के नाम से टाइटल दे रखा होता है और उसमें जस्ट डेफिनेशन टाइप की होती है कि इस टर्म का ये सेंस है, इसका ये है। ये जो आप एक्ट एंड पॉलिसी वाला ये चैप्टर पढ़ोगे तब आपको उसे ध्यान देना पड़ेगा, अभी नहीं। तो आप खुद समझ सकते हो कि ब्रिटिश सबसे पहले क्या करेंगे, कोई Forest का जो एरिया है, जैसे नाइनटी एटी सिक्सटी फाइव के टाइम पे जैसे ही Forest बना, Forest डिपार्टमेंट स्टेबलाइज हुआ, उन्होंने सबसे पहले क्या किया कि Forest जो एरिया थे उनको रिजर्व डिक्लेयर कर दिया और बोल दिया कि इस पर केवल ब्रिटिश हुकूमत का ही अधिकार है, और जो वहाँ की लोकल ट्राइबल्स थे उनको उससे बाहर निकाल दिया। तो इस टाइप से चैप्टर टू में आएगा रिजर्व Forest, और रिजर्व Forest पर केवल गवर्नमेंट का राइट होगा, यहाँ पर कोई पब्लिक राइट नहीं होता है। सेकंड आता है प्रोटेक्टेड। इन्होंने क्या किया कि जो रिजर्व Forest से लगे हुए एरिया थे उनको इन्होंने प्रोटेक्टेड डिक्लेयर कर दिया, या ये बोल सकते हो कि ये वो एरिया थे जहाँ ट्राइबल्स को हटाना इनके लिए मुश्किल नामुमकिन था। सो उन्होंने उन्हें कुछ राइट दे दिए, जैसे कि वो वहाँ पर ग्रेजिंग कर सकते हैं, बट थोड़ा बहुत जो वुड है उसे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन जो वैल्यूएबल स्पीसीज थे उनको एक्सट्रैक्शन की मना कर दिया गया। तो ये होता है प्रोटेक्टेड Forest के अंदर। और थर्ड था चैप्टर विलेज। तो आपको यहाँ पर चैप्टर याद रखना है कौन सा किसके अंडर आता है, और ये तीनों के तीनों आते हैं नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में। अब आपको याद ये रखना है कि लीगलिटी के बेस पे कौन कौन से, इन तीनों के टर्म याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चन आए हैं तो उसमें आपको not select करना था कि कौन सा है जो इन ती ये नहीं है। नेक्स्ट आते हैं इसकी एक्सरसाइज, ओके, इसे आप कर लेंगे। नेक्स्ट आते हैं लास्ट है अपना इकोसिस्टम और इकोलॉजिकल बेसिस। इसे चैंपियन एंड सेथ ने दिया था, नाइनटीन सिक्सटी एट में दिया था, और इन्होंने Forest को पांच मेजर ग्रुप में और सोलह टाइप में किया।
इसे हम आगे देख लेंगे। ये सोलह जो सब टाइप है इनके नाम रट्टा मारने पड़ेंगे क्योंकि वो आसानी से याद नहीं होंगे। रीज़न ये है कि आप Forestry से नहीं हैं तो थोड़ा दिमाग ख़राब होता है, बट यहाँ पर एक्चुअली आपको काम चलाओ देखना है। आप उसमें देखेंगे कि एक आएगा फोर्थ नंबर का लिटोरल एंड स्वैम्प, तो आपको fourth number group fourth number याद रखना है। ग्रुप सिक्स है थॉर्नी, ग्रुप नाइन में आता है पाइन Forest. इन तीनों को ज़्यादातर विशेष रूप से ध्यान देना है। ओके, अच्छा है या ओके, इसे आप एक बार लिस्ट देख लेना, कम हो जाएगा। ये एक्सरसाइज है, कर लेना। नेक्स्ट आता है अपना Forest का क्लासिफिकेशन हो चुका है, अब आता है अपना Forestry. अब Forestry क्या है, आपके पूरे पूरे सिलेबस में जो भी Forest है, जैसे कि forest management, forest mensuration, whatever जो भी आप करोगे, तो ये क्या है, एक आप थ्योरी पार्ट होता है और दूसरा होता है इनका प्रैक्टिकल पार्ट। जैसे कि Forest management, उसके थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल दोनों होते हैं। तो ये दोनों ही पार्ट हैं जिनका पर्पज क्या है, Forest पे आपने अप्लाई करोगे जिससे कि Forest को कहीं डेवलप करो। आपने ट्वेंटी हेक्टेयर में लगाया मतलब क्रिएशन, उसको कंजर्व करो जिससे कि पैथोजन या इंसेक्ट का अटैक उस पर जो पड़ रहा है उसे कम किया जाए, और उसको मैनेज करने के बाद उसके प्रोडक्ट को यूटिलाइज करो। फाइनली आप काट के घर लगाया किस लिए, फालतू के वो टाइम नहीं कट रहा था क्या, लगाया भी इसीलिए कि फाइनली यूटिलाइज करो। ओके, तो ये इसकी डेफिनेशन है। तो फर्स्ट आपको इसकी डेफिनेशन याद रखना है, सेकंड थिंग वही क्लासिफिकेशन इसका भी देखना है। ओके, इसका क्लासिफिकेशन है वो हम जनरली केवल दो बेस पर पढ़ेंगे, एक on the manage intensity of management और सेकंड थिंग आ जाएगा ऑब्जेक्टिव। तो पहले इंटेंसिटी के बेस पे देख लेते हैं। इंटेंसिटी के बेस पे ये दो टाइप का होता है, एक होता है इंटेंसिव Forestry और दूसरा होता है एक्सटेंसिव Forestry. इंटेंसिव मीन्स जहां आप बहुत हाई इंटेंसिटी के साथ Forestry की जो क्रॉपिंग है वो ले रहे हो, यानी कि वहाँ पर जैसे एग्रीकल्चर की क्रॉप लेते हो उसी सेम टाइप से आप वहाँ पर Forest क्रॉप ले रहे हो वेरी हाई इंटेंसिटी से। तो ये हुआ इंटेंसिव क्रॉपिंग। अब आपको मालूम है कि अगर आपके पास थाउजेंड हेक्टेयर दे दिए जाए तो आप इंटेंसिव नहीं ले सकते हो, आप ट्वेंटी हेक्टेयर में ही ले सकते हो। और जब ट्वेंटी हेक्टेयर में लोगे तो आपका जो साइट पोटेंशियल है वो बहुत ही इफेक्टिवली यूटिलाइज कर लोगे, सॉइल को बहुत अच्छी तरह से यूटिलाइज कर लोगे। ओके, तो इंटेंसिव Forestry हमेशा स्मॉल एरिया में ही हो पाता है, इससे आप बहुत इफेक्टिवली साइट यूटिलाइज कर सकते हो और पर यूनिट एरिया आपका प्रोडक्शन बहुत अच्छा होता है। बट अगर सपोज आप घर में अकेले हो और आपके पास थाउजेंड हेक्टेयर पड़ा है जिस पे आपको Forest लगाना है, तो आप क्या करोगे भाई, कुछ नहीं, ऐसे ही सीड छिड़ फैला के आ जाओगे, जो भी ग्रो कर दोगे भगवान भरोसे काट लोगे। That means extensive.
ओके, नेक्स्ट होता है on the basis of social. Social object के बेस पे यहाँ पर आपके प्रोटेक्शन, प्रोडक्शन और सोशल। प्रोटेक्शन की ज़रूरत नहीं है, आप समझते हो। प्रोडक्शन में दो आते हैं, जैसे कि एक है कॉमर्शियल और दूसरा होता है इंडस्ट्रियल। आपको कॉमर्शियल का याद रहना चाहिए। कॉमर्शियल बोले तो जैसे आपकी एग्रीकल्चर क्रॉप में कॉमर्शियल क्रॉप कौन सी है, जैसे कि है शुगर कैन। मीन्स आप उसे खाने पर्पज़ या अदर पर्पज़ नहीं है, आपका पर्पज़ है वो कैश क्रॉप है कि आप उसे लेकर के डायरेक्ट मार्केट में दे दो। आपका पर्पज़ ये नहीं है कि वो शुगर कैन कौन सी इंडस्ट्री है, शुगर कैन इंडस्ट्री में लेके जा रही है, गुड़ बनाने की इंडस्ट्री लेके जा रही है या गन्ना चूसने में यूज़ कर रहा है। That doesn't importance for you. आपका पर्पज़ केवल उसका पर यूनिट उस टाइप का है। तो सेम कॉमर्शियल यहाँ पर। सेकेंड होता है इंडस्ट्रियल। जब इंडस्ट्रियल टर्म आएगा आपके लिए तो आप डेफिनेटली कोई ना कोई इंडस्ट्री जुड़ी होगी। For example pulp and paper industry. Pulp and paper industry को चाहिए फाइब्रस वुड। तो जो तराई बेल्ट है, जो यू पी, उत्तराखंड, हरियाणा जो लगा हुआ है, पंजाब तक जाता है, ये जो तराई बेल्ट है इसमें पॉपुलर का ग्रो किया जाता है। किस लिए? पल्प एंड पेपर के लिए। सेंट्रल इंडिया में महाराष्ट्र भी उसका पार्ट है, यहाँ पर सेम पर्पज के लिए यूकेलिप्टस और बम्बू की प्लांटेशन की जाती है। नॉर्थ ईस्ट में भी बम्बू का ग्रो किया जाता है। तो आपको याद रखना है पल्प एंड पेपर में तीन चीज़ें बेसिकली इंडिया में यूज होती है, पॉपुलर, यूकेलिप्टस और बम्बू। यह है इंडस्ट्रियल Forestry और कॉमर्शियल, ये दोनों हो गए। अब आते हैं सोशल। सोशल Forestry एक्चुअली अपना यहाँ का टॉपिक नहीं है, ये टॉपिक है अपना एग्रो Forestry. ये पूरा टॉपिक डिटेल वहाँ पर पढ़ेंगे, बट क्योंकि ये टॉपिक का यहाँ पार्ट है और हम एक बेसिक इंट्रोडक्टरी चैप्टर है तो यहाँ पर उसे जस्ट बेसिक पढ़ रहा है। सोशल Forestry को हम यूजुअली चार टॉपिक में डिवाइड करते हैं। पहला होता है फार्म Forestry. सोशल Forestry मैंने क्या बोला, for the benefit of society. तो Forest डिपार्टमेंट क्या करता है कि उनने सोशल Forestry के नाम से एक विंग बनाई है। फॉर एक्चुअली अगर एडमिनिस्ट्रेशन का बोला जाए तो Forest डिपार्टमेंट अपने आप में उसके अंदर चार पांच डिपार्टमेंट होते हैं। जैसे आपके नाइन्थ क्लास के अंदर चार पांच सब्जेक्ट होते हैं और हर एक डिपार्टमेंट अलग अलग जाता है। आपकी एकेडमी में आप जब जाते हो तो आपके सब्जेक्टों के अकॉर्डिंग एक कॉलेज के अंदर बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। Same thing in forestry. Forest administration के अलग अलग डिपार्टमेंट है, उन्हीं में एक होता है social forestry department. Social forestry department का पर्पज़ होता है कि वो नर्सरी अपने यहाँ उगाता है और फार्मर्स जो हैं रोड साइड है उनको वो काम करवाता है। मीन्स फार्मर को देना। Suppose last year M P government ने बोला कि भाई उन्हें पाँच लाख प्लांटेशन करनी है नर्मदा के किनारे, तो इनके लिए नर्सरी कहाँ से आएगी? ये सोशल Forestry वाले ग्रो करते हैं। ओके, अपन आगे बढ़ते हैं। तो सोशल Forestry वाले प्रमोट करते हैं कि जो फार्मर्स हैं वो अपने फार्म लैंड है वहाँ पर ही ग्रो करें ट्री।
तो उसे बोलते हैं फार्म Forestry. अब सोशल Forestry डिपार्टमेंट वाले ही होते हैं जो रोड साइड है, कैनाल साइड है, वहाँ पर उसके साइड में प्लांटेशन करते हैं, तो उसे क्या बोला, कैनाल साइड है, रोड साइड है, इसे बोलते हैं अवेन्यू प्लांटेशन। ये ये सब किसके अंडर आ जाता है, एक्सटेंशन Forestry के अंडर, ठीक है। ये एक्सटेंशन में आ गया और ये हो गया फार्म Forestry. तीसरा आता है रिक्रिएशनल। जब आप सपोज कभी किसी नेशनल पार्क के अंदर जब एंट्री करो, घूमने जाओ, तो आपको मालूम पड़ेगा कि नेशनल पार्क का जो गेट होता है उससे लगभग एक या दो किलोमीटर पहले ही रोड के दोनों साइड ना फ्लावरिंग प्लांटेशन ये लोग कर देते हैं। वो जो फ्लावरिंग प्लांटेशन की जाती है उसका एक्चुअली पर्पज़ क्या है, रिक्रिएशनल पर्पज़ है ना। मीन्स वहाँ पर आप जाओगे तो आपको एंट्री एंट्री थोड़ी हीरो की तरह धमाकेदार एंट्री टाइप का, बस और कुछ नहीं है। या फिर रिक्रिएशनल में क्या आ जाएगा, न्यू दिल्ली है जैसे, तो यहाँ पर जो गार्डन्स हैं, बड़े बड़े गार्डन्स हैं, उनमें जो प्लांटेशन है ट्री की है, वो रिक्रिएशनल Forestry आ गया। और चौथा है अर्बन Forestry है। अर्बन Forestry पे पहले क्वेश्चन नहीं आते थे, लेकिन जब से ये दिल्ली पॉल्यूशन पॉपुलर हुई है तब से बहुत क्वेश्चन, कभी कभी क्वेश्चन अब आने लग गए हैं। अर्बन Forestry मतलब Forestry की विंग है जो अर्बन एरिया की जो इशू है उनको एक्लोमेटाइज करना, उन इशू को सॉल्व करना, ओके। और ये सब के सब किसके अंडर आते हैं, सोशल Forestry के। अब नेक्स्ट जाके एक्सरसाइज कर लेते हैं। ये क्वेश्चन आप कर लेना है, इस सिंपल से है, कोई वो नहीं है। नेक्स्ट आता है अपना Silviculture.